Welcome back to study with Gyan Prakash. तो RO ARO की परीक्षा में अभी लगभग आपके पास साढ़े चार महीने का समय है, 4.5 मंथ, और ये समय ये बिल्कुल पर्याप्त है। अगर आप जीरो लेवल से भी स्टार्ट करें तो आसानी से आपका प्री भी निकल सकता है और मेंस भी निकल सकता है। देखो फ्रेंड्स, सबसे अच्छी बात यहाँ पर क्या होती है कि प्री और मेंस की तैयारी खास तौर से अगर देखें आप आरओ और एआरओ के लिए तो ये लगभग सेम होती है। जो किताबें आप प्री के लिए पढ़ते हैं वही किताबें मेंस में भी काम आ जाती हैं। यहाँ पर बस आपको कुछ स्टैंडर्ड बुक्स हैं उनको फॉलो करना है, और जब मेंस आप लिखने लगेंगे तो कुछ थोड़ी सी एक्स्ट्रा तैयारी करनी पड़ती है। प्री और मेंस के बीच में लगभग 2 से 3 महीने का समय मिलता है, लाइक मैक्सिमम 3 महीने का। तो ये 3 महीने पर्याप्त होते हैं मेंस को अच्छे तरीके से, अ, पढ़ने के लिए, उसको गढ़ने के लिए। तो फिलहाल सबसे इम्पोर्टेंट क्या होता है कि किसी भी परीक्षा को अगर क्रैक करना है तो किस प्रकार के प्रश्न संबंधित परीक्षा में पूछे जा रहे हैं या पिछले साल पूछे गए हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है उसको समझ लेना, यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन PYQs के नाम से आप इसे जानते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर study with Gyan Prakash YouTube channel पर एक नई सीरीज स्टार्ट की जा रही है। खास तौर से ये सीरीज होगी RO ARO के लिए, और इसमें हम प्रतिदिन आप लोगों के लिए RO ARO के जो PYQs हैं, यानी कि पिछले साल के जो क्वेश्चन पेपर हैं, उनको आपके सामने रखेंगे, और साथ ही साथ जो अभी हाल ही में परीक्षाएं हुई हैं उन क्वेश्चन पेपर्स को भी हल करवाएंगे। तो इस प्रकार से आपको जो ट्रेंड है वो समझ में आ जाएगा और ट्रेंड के मुताबिक फिर आप अपनी तैयारी करेंगे। एग्ज़ाम आसानी से आप कैसे क्रैक करें इस पर कई बार चर्चा हो चुकी है। बेहतर होता है कि आप एक बार अपनी रणनीति अगर तय कर लें तो फिर उसमें बहुत अधिक फेरबदल बदलाव नहीं होना चाहिए। देखो दोस्तों, एक बहुत ही, अ, पुरानी कहावत है कि books and friends should be few and be good, यानी कि किताबें और आपके मित्र ये कम होने चाहिए और लेकिन अच्छे होने चाहिए। और 25 किताबों को एक एक बार पढ़ने से बेहतर होता है कि एक किताब को आप 25 बार पढ़ लें। अगर वो अच्छी किताब है तो आप 25 बार पढ़ेंगे तो 25 बार में आपको कुछ नई चीज़ें हमेशा मिलती रहेंगी। फिलहाल ये जो एग्जामिनेशन कैलेंडर है आप देख रहे हैं, इसे आयोग ने 3 जून को जारी किया था, और इसमें अगर आप देखेंगे तो जो आपकी RO ARO की परीक्षा है उसकी डेट है 22 दिसंबर 2024। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो लगभग साढ़े चार महीने, क्योंकि अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो आपका, अ, अगस्त शुरू होने वाला है और मैं मान लेता हूँ कि दिसंबर में आपको 15 दिन और मिलेंगे। तो अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और 15 दिन दिसंबर के, तो इस प्रकार से साढ़े चार महीने का समय आपको मिल रहा है। तो ये साढ़े चार महीने पर्याप्त हैं और यहाँ पर मैं प्रतिदिन आपको जो मोस्टली जितने हो सकेंगे उतने एम सी क्यूज़ करवाऊंगा पी वाई क्यू से संबंधित। तो फिलहाल आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसमें हम 2023 में, यानी कि हाल ही में, आपको याद होगा 11 फरवरी को जो परीक्षा हुई थी, 11 फरवरी 2023 को जो परीक्षा कर, सॉरी 2024 को जो परीक्षा करवाई गई थी RO ARO 2023 के लिए, तो RO ARO 2023 की परीक्षा, जो कि हुई थी 11 फरवरी 2024 को, उसमें जो प्रश्न पूछे गए थे उन्हीं प्रश्नों को हम यहाँ पर हल करेंगे। और आप देखेंगे कि प्रश्नों का लेवल क्या है, ट्रेंड क्या है, किस प्रकार के प्रश्न अब एग्जाम में पूछे जाते हैं, क्योंकि लगातार ये परीक्षा जो है कठिन होती चली जा रही है। फिलहाल अगर देखा जाए तो इस बार उम्मीद की जा रही है कि RO ARO में फाइनल रिजल्ट आते आते जो सीटों की संख्या है वो बढ़ के 500 के आसपास भी हो सकती है। तो दोस्तों आज का जो ये पहला प्रश्न है आपके सामने है। देखो ये क्वेश्चन पूछा गया था कि नीचे दो कथन दिए गए हैं, इनमें से एक को अभिकथन ए और दूसरे को कारण आर कहा गया है। तो ऐसे प्रश्न यूपीपीएससी में खूब पूछे जाते हैं, चाहे आप पीसीएस दें, RO ARO दें, खंड शिक्षा अधिकारी दें, एलटी ग्रेड दें या कोई भी प्रतियोगी परीक्षा दें। अभिकथन में कहा गया था कि जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती है पानी का क्वथनांक घटता है, ये बात बिल्कुल सत्य है। और ऊंचाई के साथ वायुमंडलीय दाब बढ़ता है तो ये घट जाता है, तो इसका मतलब कि ये गलत है। केवल यहाँ पर पहला कथन सत्य है, आर असत्य है, इसका मतलब इसका उत्तर बनेगा ऑप्शन ए। तो देखो विज्ञान में क्या होता है कि सबसे अधिक जो प्रश्न आते हैं वो बायो से आते हैं, उसके बाद फिजिक्स से आते हैं, उसके बाद आते हैं केमिस्ट्री से। तो जब आप पढ़िएगा तो बायो पर सबसे ज़्यादा फोकस आप लोग रखिएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि सैयद वंश के सुल्तानों का सही कालानुक्रम क्या है। कई बार ऐसा होता है कि आप मुगल वंश को जहाँ पर समाप्त करते हैं, अक्सर लोग औरंगजेब पर आकर मुगल वंश को पढ़ना बंद कर देते हैं। लेकिन अब अगर आप क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो औरंगजेब के बाद ही मुगल जो बादशाह होते हैं, राजा जो होते हैं, उनका क्रम पूछ लिया जाता है। जैसे कि यहाँ पर देखेंगे तो सैयद वंश के सुल्तानों का सही कालानुक्रम पूछा गया है। तो यहाँ पर पहले स्थान पर आएगा आपका खिज्र खान। खिज्र खान का समय था 1414 से लेकर 1414 से लेकर 1425 तक, ठीक है। और इसके बाद आ जाएगा दूसरे स्थान पर आपका मुबारक शाह, फिर आ जाएगा मोहम्मद शाह और फिर चौथे स्थान पर आएगा अलाउद्दीन आलम शाह। तो फिलहाल इनका जो सही कालानुक्रम है मैं आपको यहाँ पर यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि इस बार सैयद वंश के जो सुल्तान हैं उनका कालानुक्रम पूछा गया है। इसमें खिज्र खान का मैंने बताया आपको 1414 से लेकर 1421 तक, उसके बाद 1421 से लेकर 1434 तक रहा मुबारक शाह, फिर आता है 1434 से लेकर 1445 तक मोहम्मद शाह और अंत में आएगा 1445 से इक्यावन तक अलाउद्दीन आलम शाह। तो ये सही क्रम है, इसको आप समझिए, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। प्रश्न यहाँ पर कि भारत के महान्यायवादी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। अच्छा, बात हो रही है यहाँ पर महान्यायवादी की, यानी कि अटॉर्नी जनरल की। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि महान्यायवादी का जो संबंध है वो आर्टिकल, बताइए किससे संबंधित है? जी हाँ दोस्तों, आर्टिकल क्षेत्र से संबंधित है। और यह भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है तथा यह कानूनी मामलों पर भारत सरकार को सलाह देता है। महान्याय जो महान्यायवादी होता है अटॉर्नी जनरल, उसको भारत के क्षेत्र में सभी अदालतों में सुनवाई का अधिकार प्राप्त है। तो यहाँ पर वे प्रधानमंत्री की मर्जी तक पद पर बने रहते हैं, ये गलत है। वे संसद सदस्य के विशेषाधिकार के हकदार नहीं है, ये भी गलत है। यानी कि एक और दो दोनों ही गलत हैं, ना तो एक ना तो दो। जैसा कि आप जानते हैं कि महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? जी हाँ दोस्तों, प्रेसिडेंट करते हैं। और महान्यायवादी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करते हैं। और साथ ही साथ भारत का महान्यायवादी मंत्रिमंडल का सदस्य नहीं है, फिर भी उसे संसद के सदनों या उसकी किसी समिति से बोलने का अधिकार प्राप्त है, लेकिन मत देने का अधिकार नहीं होता है। अपने पद के आधार पर महान्यायवादी संसद सदस्य के विशेषाधिकारों का हकदार भी होता है। तो यहाँ पर दोनों कथन जो है गलत दिए गए हैं। इसके बाद आगे बढ़ देखो यहाँ पर प्रश्न क्या है कि स्विमिंग पूल के वास्तविक गहराई से कम गहरा होने के कम गहरा प्रतीत होने का कारण क्या है। जो स्विमिंग पूल होता है, जो उसकी गहराई होती है उसे कम गहरा क्यों लगता है? तो इसकी वजह है अपवर्तन, यानी कि विकल्प सी आपका यहाँ पर सही है, अपवर्तन बिल्कुल सही विकल्प है। अगला सवाल जो था ये एग्रीकल्चर से था, कृषि से। तो प्रश्न था कि देखो अभी कथन दिए गए हैं और कारण दिया गया है, बताना है कि क्या दोनों कथन सही है या फिर गलत है, कौन सा सही है कौन सा गलत है, और अगर ए सही है आर भी सही है तो क्या आर ए की व्याख्या है या नहीं है। तो फिलहाल कूट में जो ऑप्शन होते हैं उसी के मुताबिक आपको आंसर करना पड़ता है। प्रश्न था कि अनाज वाली फसलों के साथ अंतरासस्यन के रूप में शामिल होने पर दलहनें पूरक फसलों के रूप में काम करती हैं। तो जो अनाज वाली फसलें होती हैं उनके साथ जो दलहनें होती हैं, दलहन वाली जो फसल होती है वो पूरक फसल के रूप में काम करती है। दूसरी बात कही जा रही है कि मूसला जड़ प्रणाली वाली दलहनें रेशेदार जड़ प्रणाली वाली अनाजों की फसलों के साथ, मतलब जो दलहनें होती हैं, आपने देखा होगा कि जो अरहर होता है उसमें जो जड़ें होती हैं काफ़ी मोटी होती हैं, नीचे तक जाती हैं। और अगर आप गेहूं और धान देखें तो उसमें जो जड़ें होती हैं वो पतली होती हैं, मतलब रेशमी होती हैं जड़ें। तो कह रहे हैं कि मूसला जड़ वाली दलहनें रेशेदार जड़ वाली अनाजों की फसलों के साथ पोषक तत्वों और नमी के लिए प्रतिस्पर्धा नहीं करती हैं। एक चला जाएगा नीचे, दूसरा रहेगा ऊपर, तो कोई प्रतिस्पर्धा नहीं होती है। तो फिलहाल ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की व्याख्या भी है। तो इस प्रकार के प्रश्न देखो, ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर आपको पूरा एटॉमिक स्ट्रक्चर आपसे पूछ लिया गया है, जैसे कि पाई मेसान की खोज कब हुई, न्यूट्रॉन की खो-, की खोज कब हुई, और चौथा यहाँ पर विकल्प है कि प्रोटॉन की खोज कब हुई। तो इनमें सबसे पहले तो खोज हुई थी आपके यहाँ जो इलेक्ट्रॉन है ये पहले खोजा गया था, उसके बाद प्रोटॉन खोजा गया, फिर आपका न्यूट्रॉन खोजा गया था और फिर पाई मेसान खोजा गया। और यहाँ पर कौन खोजा, तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे इलेक्ट्रॉन के बारे में। तो इलेक्ट्रॉन की जो खोज हुई थी ये अट्ठारह सौ सत्तानवे में की गई थी जे थॉम्सन के द्वारा। इलेक्ट्रॉन के बाद खोजा गया था प्रोटॉन, 1917 में इसकी खोज हुई थी और खोज की गई थी रदरफोर्ड के द्वारा। फिर 1931 में न्यूट्रॉन की खोज हुई थी, चैडविक ने की थी। और फिर 1935 में युकावा ने कहा कि पाई मेसान जैसी कोई चीज़ है ज़रूर, लेकिन वो खोज नहीं पाए थे। हालांकि इसकी खोज हुई थी 1947 में। मतलब युकावा ने 1935 में ही भविष्यवाणी कर दी थी पाई मेसान के बारे में, लेकिन इसको खोजा गया 1947 में। तो ऐसे प्रश्न विज्ञान से संबंधित पूछे जा रहे हैं। अब आप इनको क्या कहेंगे, फिजिक्स का प्रश्न कि केमिस्ट्री का प्रश्न बताओ, ठीक है। तो देखो फिजिक्स और केमिस्ट्री और बायो में से लगातार प्रश्न पूछे जाते हैं। बायो से सर्वाधिक, केमिस्ट्री से सबसे कम, लेकिन फिलहाल ये जो प्रश्न है केमिस्ट्री से पूछा गया।
देखो, संस्थानों से भी मैच कराने के प्रश्न खूब पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो अनुसंधान संस्थान है और कहाँ पर स्थित है ये पूछा गया था। और क्या पूछा गया था, यहाँ पर ये नहीं पूछा गया था कौन सा असुमेलित है, यहाँ पर पूछा गया था कितने जोड़े सुमेलित हैं, मतलब कितने जोड़े यहाँ पर सुमेलित हैं, एक दो तीन चार, कितने जोड़े सुमेलित हैं, ये प्रश्न पूछ लिया गया था। ऐसे प्रश्न यूपीएससी पूछता है, लेकिन अब यूपीपीएससी में भी RO ARO में भी ट्रेंड शुरू हो चुका है, तो इस पर भी आप लोग ध्यान दीजिएगा। देखो, जैसे कि बात करें यहाँ पर अगर हम कि शुष्क वन अनुसंधान संस्थान, तो शुष्कता सबसे ज़्यादा कहाँ पर होती है, जहाँ पर रेगिस्तान होता है। तो आप थोड़ा सा ऐसे मैच कराएंगे तो आपको याद रहेगा। शुष्क वन अनुसंधान संस्थान ये मिलेगा आपको कहाँ पर मिलेगा, तो ये आपको मिलेगा जोधपुर में, ठीक है। तो पहला यहाँ पर सही हो गया, मतलब ये सही हो गया। वर्षा वन अनुसंधान संस्थान ये आपको मिलेगा जोरहट में, ठीक है, जोरहट में मिलेगा आपको, तो ये भी सही है। उष्णकटिबंधीय वन अनुसंधान संस्थान ये आपको मिलेगा जबलपुर में, तो तीन तो सही थे, ठीक है। हिमालयन वन अनुसंधान संस्थान कहा जा रहा है कि ये देहरादून में नहीं है, बल्कि ये कहाँ पर है, तो ये है आपका शिमला में, शिमला हिमाचल प्रदेश में। तो इसको अगर आप शिमला रखते तो ये सही हो जाता, मतलब यहाँ पर एक दो तीन सही थे, तो कितने जोड़े सुमेलित थे, तीन सही थे। और हिमालयन वन अनुसंधान संस्थान ये शिमला में स्थित है। तो एक बार देख लीजिए इसको, शुष्क वन अनुसंधान संस्थान जोधपुर में है, हिमालयन वन अनुसंधान संस्थान शिमला में है, वर्षा वन अनुसंधान संस्थान जोरहट में है और उष्णकटिबंधीय वन अनुसंधान संस्थान मिलेगा आपको जबलपुर में। तो ध्यान दीजिएगा इस पर। और इसमें कुल जोड़े कितने सुमेलित थे, तो आपके विकल्प के अनुसार ऑप्शन डी करेक्ट होगा। फिर आगे बढ़िए, परासरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। जो परासरण होता है, यदि एक अर्धपारगम्य झिल्ली विलायक और विलयन के मध्य रख दी जाए तो विलायक के अणु इस झिल्ली से निकलकर शुद्ध विलायक से विलयन की ओर प्रवाहित हो जाएंगे, तो गलत है। विलायक के प्रवाह की यह प्रक्रिया प्रतिलोम परासरण कहलाती है, तो ये भी गलत है, ठीक है, दोनों ही कथन यहाँ पर गलत है। यहाँ पर आपको मैच कराना था, थोड़ा जूम कर लेते हैं ताकि आप इसको करा पाएँ। तो नृत्य और राज्य दिए गए थे, तो जैसा कि आप जानते हैं कि भरतनाट्यम ये तमिलनाडु में ये सही है, कुचिपुड़ी का संबंध आंध्र प्रदेश से है, ये भी सही है, सतरिया जो है ये असम का है और कथक जो है ये उत्तर प्रदेश का है। तो यहाँ पर इसको आप मैच करा दी करा दीजिए। देखो प्रश्न है कि यहाँ पर चरकुला नृत्य, जो चारकुला नृत्य होता है उसके बारे में कह रहे हैं कि यह उत्तर प्रदेश के अवध क्षेत्र में किया जाने वाला नृत्य है। तो जो जो चरकुला होता है ना, ये अवध में नहीं होता है बल्कि व्रज में होता है। तो जो पहला विकल्प है ये गलत है। इस नृत्य में पर्दा ढके महिलाएं अपने सिर पर बड़े बहुस्तरीय गोलाकार लकड़ी के पिरामिडों को संतुलित करती हैं और कृष्णा के गीतों पर नृत्य करती हैं, ये सही है। तो केवल दो यहाँ पर आपका सही है।
अगला क्वेश्चन देखिए, नीचे दो कथन दिए गए हैं, इनमें से एक को अभिकथन ए और दूसरे को कारण आर कहा गया है। तो अभिकथन है कि संवाद कौमुदी नामक एक बंगाली साप्ताहिक के संपादक राजा राममोहन राय थे। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि चार दिसंबर अट्ठारह सौ चार दिसंबर अट्ठारह सौ इक्कीस में राजा राममोहन राय ने संवाद कौमुदी नामक एक बंगाली साप्ताहिकी की मतलब शुरुआत की थी और विधवा जलाने की प्रथा की निंदा करते हुए उनके लेख इसी में प्रकाशित हुए थे। तो ये भी सही है, मतलब ए भी सही है, आर भी सही है और आर ए की व्याख्या भी है। ठीक है, तो इसमें जो भी विकल्प हो। आगे बढ़ते हैं, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करिए और नीचे दिए गए कूट का उपयोग कर सही उत्तर चुनिए। अब देखो यहाँ पर किताबों के नाम दिए गए हैं और ऐसे प्रश्न आजकल खूब पूछे जा रहे हैं, जैसे कि फुतूह उस सलातिन, तो ये जो किताब है ये अब्दुल मालिक इसामी की किताब है। फुतूह उस सलातिन ये अब्दुल मलिक इसामी की किताब है। फुतुहात फिरोज शाही किसने लिखी है? तो फुतुहात फिरोज शाही फ्रेंड्स लिखी गई है फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। तारीख़ फिरोज शाही ये लिखी गई है ज़ियाउद्दीन बर्नी के द्वारा। और खजैन उल फुतूह ये लिखा गया है अमीर खुसरो के द्वारा। तो इसको आप ऐसे मैच करा लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। और यहाँ मैंने इसको एक जगह लिख दिया है, फुतूह उस सलातिन अब्दुल मलिक इसामी, फुतुहात फिरोज शाही फिरोज शाह तुगलक, तारीख़ फिरोज शाही ज़ियाउद्दीन बर्नी और खजैन उल फुतूह ये अमीर खुसरो की रचना है। फिर आगे बढ़ते हैं, नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को अभिकथन ए और दूसरे को कारण आर कहा गया है। बंद शीशे की खिड़कियों और दरवाजों वाली कार में यात्रा करते समय व्यक्ति आकाशीय बिजली के आघात से सुरक्षित रहते हैं, सही है। एक बंद कार अंदर से खाली चालक की तरह व्यवहार करती है, अतः आवेश कार के अंदर प्रवेश नहीं कर पाती, ये भी सही है। तो ए और आर सही है, आर ए की व्याख्या है। इसके बाद है यूरोप में राइन नदी के संदर्भ में, तो यूरोप में जो राइन नदी है उसके बारे में बात हो रही है कि राइन नदी उत्तरी जर्मनी की औद्योगिक गतिविधियों के लिए एक महत्वपूर्ण मार्ग है, ये सही है। रॉटरडैम का बंदरगाह राइन नदी के मुहाने पर स्थित है, ये भी सही है। तो दोनों ही सही हैं, ए और एक और दो दोनों यहाँ पर सही हैं। रुद्रमा, रानी रुद्रमा के बारे में प्रश्न आपको बहुत कम मिलेंगे क्योंकि इनके बारे में लोग बहुत कम जानते हैं। रुद्रमा वारंगल के काकतीय वंश की चौथी स्वतंत्र शासिका थी, ये कथन सही है। उन्होंने दक्षिण तमिलनाडु के पांड्य, उड़ीसा के पूर्वी भाग, पूर्वी गंग शासकों और देवगिरी से ऊना शासकों को पराजित किया था, ये गलत है। तो केवल जो आपका पहला कथन है ये आपका यहाँ पर सही है। और जैसा कि आप जानते हैं रानी रुद्रमा के बारे में इनका जो समय है वो बारह सौ उनसठ से लेकर बारह सौ नवासी तक रहा था। रानी रुद्रमा का समय बारह सौ उनसठ से बारह सौ नवासी तक, ठीक है। और ये काकतीय वंश की चौथी स्वतंत्र शासक थी और प्रथम महिला शासक थी, ये भी याद रखिएगा।
ये देखिए, पहला कृषि विश्वविद्यालय पंतनगर उत्तराखंड, जो पहले उत्तर प्रदेश के नाम से जाना जाता था, 1960 में स्थापित किया गया था, ये सही है। 1901 से 1905, 1901 से 1905 के दौरान कानपुर, पुणे, सबौर, नागपुर, लायलपुर और कोयम्बटूर में छह कृषि महाविद्यालय स्थापित किए गए थे, ये सही है। यानी कि 1901 से 5 के दौरान कानपुर, पुणे, सबौर, नागपुर, लायलपुर और कोयम्बटूर में छह कृषि महाविद्यालय स्थापित किए गए थे, जबकि पहला जो विश्वविद्यालय था वो कौन सा था? पंतनगर उत्तराखंड, 1960 में स्थापित किया गया था। दोनों कथन यहाँ पर सही हैं, एक और दो, दोनों सही हैं यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की छठी अनुसूची किन राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है? तो जो छठी अनुसूची है ये संबंधित है ए एम टी एम से, मतलब असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम से। तो यहाँ पर जो विकल्प डी है आपका सही है। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से हम आगे बढ़ेंगे और जितने भी एम सी क्यूज हैं, देखो ज़्यादा कुछ नहीं है, और अगले दस सालों में जो महत्वपूर्ण प्रश्न है Current Affair के लिए आपकी क्लास प्रतिदिन चलाई जा रही है, तो Current Affair आप लोग जरूर वॉच कर लिया करें, क्योंकि अभी से पढ़ते रहेंगे चार। देखो मैं आपको बताऊं कि RO ARO के लिए आपको Current Affair कब तक का पढ़ना है, कम से कम लास्ट सिक्स मंथ आपका तो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके लिए बेहतर क्या होगा कि आप अभी से जो हमारा डेली एम सी क्यूज़ का क्वेश्चन चलता है ना, डेली Current Affair का, उसको आप लोग प्रतिदिन देखा करें। इससे आपका जो करंट होगा ना वो बहुत ही हल्के तरीके से आपका तैयार हो जाएगा, क्योंकि डेली एम सी क्यूज़ का जो वीडियो होता है ये पाँच से सात मिनट का ही होता है, लेकिन RO ARO और पी सी एस के लिए ये बिल्कुल रामबाण वीडियो है, तो इसको आप लोग प्रतिदिन देख लिया करो। और बाकी जितने भी एम सी क्यूज़ हैं, पी वाई क्यूज़ हैं, वो आपको यहाँ पर प्रैक्टिस के तौर पर मिलते रहेंगे। जो हमारा अगला वीडियो आएगा उसमें आपको बताएंगे कि कौन-कौन सी किताबें हैं जिनको पढ़ के आप आसानी से इस परीक्षा को क्रैक कर सकते हैं। और आपको अनावश्यक सोर्सेज से बचना है, जो अनावश्यक आपके पास दबाव है उसको एलिमिनेट करना है, आपको हल्का रहना है ताकि आप इस परीक्षा को क्रैक कर सकें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।